Hello students, welcome back to class twelfth English classes. Students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी flamingobook का चैप्टर नंबर थ्री, जो कि लिखा गया विलियम डगलस के द्वारा। ठीक है, चलिए सबसे पहले जल्दी से अपने राइटर के बारे में जान लेते हैं। तो विलियम डगलस, जिसका बर्थ हुआ था मैने मिनेसोटा में, ठीक है। इंग्लिश और इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन के बाद विलियम डगलस एक टीचर के रूप में दो साल तक काम किए, ठीक है, और दो साल के बाद टीचिंग जॉब छोड़कर वो आ गए लॉ के फील्ड में, एक एडवाइज़र के रूप में उसने थर्टी सिक्स ईयर काम किया, ठीक है। ये जो चैप्टर है उनके बुक से एक्सट्रैक्टेड है, ऑफ मैन एंड माउंटेन नाम के बुक से, ठीक है। चलिए फिर अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं जल्दी से। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले कुछ वर्ड्स मैं बता देता हूँ। ट्रीचरस जो हार्ड वर्ड है इस चैप्टर का, ठीक है। ट्रीचरस मतलब होता है जोखिम भरा, मिस एडवेंचर मतलब होता है दुर्घटना, ठीक है। सबड्यू मतलब होता है काबू करना, और भी बहुत सारे वर्ड्स हम आगे देखेंगे, ठीक है। चलिए फिर चैप्टर स्टार्ट करते हैं। विलियम डगलस अपने बारे में बताते हुए बोलता है कि जब मैं बहुत छोटा था तो मैं पानी से बहुत डरता था, है ना, या तैरने से या किसी वाटर बॉडी में जाने से बहुत डरता था, ठीक है। और इस चैप्टर में अपने उस डर का उसने जिक्र किया है और कैसे उस डर से उस अपने आप को बाहर निकाला, ठीक है। इन सारी बातों को इस चैप्टर में उसने बताया है, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। विलियम डगलस बताते हैं कि जब वो दस ग्यारह साल के थे तो वाई एम सी ए पूल में, याकिमा रिवर में एक पूल था, Y M C A pool. Y M C A मतलब होता है young men Christian association. Young men Christian association के द्वारा ये पूल बनाया गया था, इस कारण से इसको वाई एम सी ए नाम दे दिया गया था, ठीक है। तो वहाँ याकिमा रिवर में एक पूल था जहाँ पर मैं स्विमिंग तैरने के लिए गया। मेरी मम्मी अक्सर मुझे बोली थी, वहाँ जाने के लिए रोकती थी क्योंकि वो बहुत ट्रीचरस था, जोखिम भरा था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर विलियम डगलस बताते हैं कि वो पूल इतना भी रिस्की नहीं था क्योंकि वो शेलो एंड पे दो तीन फीट ही गहरे थे। शेलो एंड मतलब होता है किनारे जहाँ पर पानी कम होता है, ठीक है। और डीप एंड पे आठ नौ या एट टू नाइन फीट ही वो डीप थी, ठीक है। मैंने अपना वाटर विंग्स लिया और वाटर विंग्स लेके स्विमिंग सीखने के लिए चला गया, ठीक है। आगे वो बोलते हैं मुझे बचपन से ही पानी से बहुत डर लगता था। वाटर को लेकर मेरी एवर्सन है, एवर्सन मतलब होता है एक तरह का हेट्रेड है ना, नफरत करना। जो मेरी एवर्सन है वो मेरे बचपन से है, बचपन से ही है, ठीक है। जब मैं लगभग तीन चार साल का था, ठीक है, लगभग मैं तीन चार साल का था, तब मैं एक कैलिफोर्निया के एक बीच में गया था अपने फादर के साथ, ठीक है, अपने पापा जी के साथ। वहाँ पर मैं उस बीच के किनारे में खड़ा हुआ था सर्फ में, ठीक है। लेकिन फिर अचानक वाटर वेव वेव आया और मुझे मेरे सिर के ऊपर से निकल गया। मैं बहुत ज़्यादा डर गया था, लेकिन मेरे फादर जो थे वो हंस रहे थे, वो रिलैक्स थे क्योंकि उनको पता था कि वो रिस्क रिस्की नहीं है और इनको बहा के नहीं ले जाएगा। लेकिन फिर भी क्योंकि मैं छोटा बच्चा था, मैं बहुत ज़्यादा डर हुआ था और उसी टाइम से वाटर को लेकर जो मेरे मन में डर है वो बनी हुई है, ठीक है, जो अभी तक दूर नहीं हुआ है। अब मैं जब स्विमिंग के लिए वाई एम सी ए पूल में आया हूँ तो वो जो मेरी डर है वो फिर से रिवाइव या वापस आ गया है, ठीक है। वो बोलते हैं कि जैसे ही मैं स्विमिंग के लिए नीचे जाना चाह रहा था, वो तीन चार साल पुराना, जब मैं तीन चार साल का था, तो वो जो मेरा डर उस वाटर वेव के कारण था वो फिर से मेरे मन में वापस आ जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी अपने उस डर को दूर करते हुए मैंने अपने वाटर विंग लेके पानी के अंदर गया, ठीक है। और जो वहाँ पर कुछ और बॉयज़ थे जो स्विमिंग कर रहे थे, उन्हीं लोगों को देखकर एपिंग मीन्स होता है नकल करते हुए मैंने स्विमिंग सीखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। मैं दो तीन दिन ही हार्डली वहाँ पर जाके प्रैक्टिस किया था, फिर मेरे साथ एक मिस एडवेंचर हो गया या दुर्घटना हो गया। दुर्घटना क्या हुआ था उनके साथ देखिए आगे। वो बताते हैं कि मैं दो तीन दिन बाद एक दिन जब मैं स्विमिंग पूल में गया, वाई एम सी में सी ए पूल में गया, तो वहाँ पर कोई नहीं थे। मैं अकेले, मैं देखा खुद को अकेला पाया वहाँ पर, ठीक है। मुझे बहुत डर लग गया था क्योंकि मैं अकेला था और मुझे स्विमिंग अभी तक आती भी नहीं थी। तो मैं वहीं पर, टिमिड मीन्स होता है डर, है ना, तो मैं वहीं पर चुपचाप बैठा हुआ था। फिर अचानक वहाँ पर एक बिग ब्रूजर बॉय, मतलब होता है हट्टा कट्टा सा लड़, लड़का, ठीक है, एक लड़का आया जो कि एक हट्टा कट्टा सा था दिखने में, लगभग एटीन ईयर्स ओल्ड, अट्ठारह साल के लगभग था वो आदमी, वो लड़का, ठीक है। वो मेरे पास आया और मुझे बोले हाय स्किनी, ठीक है, स्किनी मतलब होता है दुबला पतला सा, ठीक है, क्या आप डुबकी लगाना पसंद करोगे? डक मतलब डुबकी लगाना। वो मुझसे ऐसा बोला और मैं कुछ बोल पाता या कुछ सोच पाता उससे पहले ही उसने मुझे उठाया और उस वाई एम सी ए पूल में, उस रिवर में फेंक दिया, ठीक है। अब जैसे ही उसने मुझे टॉस्ड किया, टॉस्ड करना मतलब उछाल कर फेंक देना, ठीक है, मैं गहरे पानी में चला गया। कहाँ पर? डीप एंड में, जहाँ पर बहुत ज़्यादा गहरा था वो पूल। फिर मैंने क्या किया, I landed a sitting position. जब मैं नीचे पानी में गया, ठीक है, तो बहुत सारे पानी मेरे मुंह के अंदर चले गए, ठीक है, मैंने पानी पी लिया। मैं ये सोच रहा था कि कैसे मैं बाहर आऊँगा, ठीक है। मैंने कुछ प्लान करना स्टार्ट किया। मैं सोचा जैसे ही मैं नीचे जाऊँगा लैंड में, ठीक है, सरफेस एरिया में, मैं बहुत ज़ोर से पुश करूँगा ऊपर के साइड और मैं ईजिली फिर ऊपर आके धीरे धीरे से किनारे की साइड या एज की साइड चला जाऊंगा, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में सिचुएशन वैसा नहीं हुआ जैसे मैं सोचा था, ठीक है। वो जितना ईजी मैं सोच रहा था वैसा कुछ नहीं हुआ। जैसे मैं नीचे गया, मैं बहुत ज़ोर से पुश किया, ठीक है, लेकिन मैं उस वे में ऊपर नहीं आ पाया जैसे मैं सोच रहा था, जैसे मैं इमेजिन कर रहा था, ठीक है। मैं एट टू नाइन फीट पानी के नीचे जाते तक ही मेरे सांसें भर गई थी, ठीक है। मैं ब्रीथ करने में, सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। मेरी जो लंग्स थे वो बर्स्ट होने लगे थे, ठीक है, क्योंकि सांसें मेरी भर गई थी, मैं सांस नहीं ले पा रहा थे, पा रहा था अच्छे से, ठीक है। फिर क्या किया, वो बोलते हैं कि आ, मैं जितना भी मेरे से हो सके, जैसा भी मैंने मेरे से हो सके मैंने ट्राई किया ऊपर आने का या किनारे में आने का, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं किसी भी तरह से वापस नदी से बाहर या उस पूल से बाहर आ नहीं पा रहा था। मैंने आंखें खोला तो मैं मेरे को सिर्फ क्या दिखा, मुझे सिर्फ पानी और पानी ही दिख रहा था, जो कि मेरे डर को और भी बहुत ज़्यादा बढ़ाते ही जा रहा था, ठीक है।
वो येलो डर्टी वाटर मेरे मन में एक तरह का डर और भरते जा रहा था और मैं धीरे धीरे बहुत ज़्यादा पैनिक होते जा रहा था या घबराते जा रहा था, ठीक है। फिर वो बोलते हैं मैं ये फील कर रहा था अब कि, कि मेरे पास कोई रोप आ जाए, कोई रस्सी आ जाए जिससे मैं खींच, जिसको मैं पकड़ कर बाहर निकल जाऊं, ठीक है। मैं बहुत ही ज़्यादा सफोकेटिंग फील कर रहा था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, ठीक है। मैं हाथ पैर मारते ही जा रहा था, मैं स्विमिंग करना चाह रहा था, लेकिन मैं बिल्कुल भी थोड़ा भी किनारे के साइड में आ नहीं पा रहा था, ठीक है। मेरी आंखें, मेरी नाक, सारी चीज़ें वो सब तो धीरे धीरे वाटर से बाहर आ, आ रहे थे, लेकिन मेरे मुंह अभी भी पानी के अंदर ही था। मैं लगातार कोशिश ही कर रहा था, ठीक है। इस तरह से वो अपने उस वाटर जब वो डूब रहे थे तो अपनी उस सिचुएशन को यहाँ पर डिस्क्राइब करता है कि वो किस तरह से जूझ रहे थे उस पानी से बाहर निकलने के लिए, ठीक है। वो आगे बोलते हैं आ, मैं बहुत कोशिश करने के बाद भी फेल हो गया, मैं सरफेस तक नहीं आ पाया, बहुत सारा पानी मेरे अंदर चला गया, ठीक है। मेरा गला टोटली चोक्ड हो चुका था, ठीक है, ब्लॉक्ड हो चुके थे। धीरे धीरे मैं मेरा जो डर था वो बढ़ने लगा, मैं पैरालाइज्ड होने लगा। पैरालाइज्ड होना मतलब हाथ पैर सुन्न हो गया, ठीक है। ऐसा लग रहा था कि एक बहुत बड़ा ग्रेट फोर्स, एक कोई कोई फोर्स मुझे नीचे खींच रहा है, मैं बाहर निकल ही नहीं पा रहा था, ठीक है। मैं चिल्लाना तो चाहता था, मैं पानी के अंदर से चिल्लाना तो चाहता था, स्क्रीम मतलब चिल्लाना, लेकिन मेरी आवाज़ सिर्फ पानी तक ही रह पाती थी और पानी ही मेरी वॉइस सुन पाती थी, बाहर कोई मुझे सुन नहीं पा रहे थे, ठीक है। फिर बोलते हैं कि आ, मैं ऐसा फील कर रहा था कि जैसे मैं नीचे स्टक हो गया हूँ, पानी के अंदर स्टक हो गया हूँ और, और कोई इररेजिस्टेबल या बहुत प्रबल फोर्स मुझे पीछे खींच रही है या मुझे आगे नहीं जाने दे रही है। एक्चुअल में वो स्विमिंग नहीं आ पा रहा था उनको, इस कारण से वो बाहर नहीं निकल पा रहे थे, ठीक है। फिर वो बोलते हैं मैं धीरे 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 अब मेरी जो जितनी भी एनर्जी थी वो डाउन होने लगी, ठीक है। मैं बहुत ही ज़्यादा लेज़ी फील करने लगा। अब फाइनली इतने ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी जब मैं बाहर नहीं आ पाया तो मैं मेरी जो कॉन्फिडेंट था वो लूज़ होने लगा, ठीक है। मेरी जो कॉन्फिडेंट था वो लूज़ होने लग, होने लगा। अब मैं और मेहनत या और ट्राई नहीं करना चाहता था, ठीक है। अब मैं चाहता था कि जो भी होगा जैसे भी होगा वो मैं अब फेस करूँगा उस चीज़ को, ठीक है। मुझे मुझे समझ में आ रहा था, मुझे ये लग रहा था कि ये मेरी एंड हो जाएगी, ठीक है, मैं इस पानी में डूब जाऊंगा। ये सारी फीलिंग्स मेरे तरफ आ रहे, मेरे मन में आ रही थी, ठीक है। जो एक तरह का आतंक था या जो टेरर था इस वाटर को लेकर वो पूरी तरह से मुझे जकड़ लिया था, ठीक है। मैं चाह कर भी उस टेरर से बाहर नहीं निकल पा रहा था, मैं सोच नहीं पा रहा था कि अब मैं क्या करूं, ठीक है, क्योंकि मेरे हाथ पैर पूरा बॉडी पैरालाइज्ड हो गया था टोटली, ठीक है। अब उसमें किसी भी तरह का जान मुझे नहीं लग रहा था, सिर्फ मेरी सांसें चल रही थी जो कि मुझे ये एहसास दिला दिला रहा था कि मैं अभी तक मैं क्या हूँ, जिंदा हूँ या मैं मरा नहीं हूँ, ठीक है।
फिर वो बोलते हैं कि जो वाटर था वो उसमें मैं जैसे कि पहले बताया, वो अक्सर यही सोच रहा था कि मेरे सामने कोई रोप, कोई लेडर, कोई वाटर विंग्स या ऐसा कुछ आ जाए जिसको मैं पकड़ के ऊपर आ सकूँ या बाहर आ सकूँ, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं था। सिर्फ जो चीज़ उनको दिख रही थी या जो चीज़ वहाँ पर था वो था सिर्फ मास ऑफ येलो वाटर, ठीक है, मतलब पूरा वाटर बॉडी ही वहाँ पर थी, उसके, उसके, उसको छोड़कर उस जगह में उनको कुछ और चीज़ें दिखाई नहीं दे रहा था अभी तक, ठीक है। आगे वो बोलते हैं कि there was a light, I was coming out of the awful water, at least my eyes were, my nose was almost out too, कि थोड़ा बहुत मेरे बॉडी पार्ट से मेरे नोज ऑलमोस्ट एटलीस्ट बाहर थे उस वाटर, वाटर से, ठीक है, जिसके कारण मैं अभी तक जिंदा रह, रह पाया था, ठीक है। और वो बोलते हैं कि धीरे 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 मेरी जो साँसें थी या मेरी जो स्ट्रेंथ थी वो कम हो रही थी, मैं ड्राउजी फील कर रहा था। ड्राउजी फील करना मतलब स्लीपी फील करना, नींद में जाना, ठीक है। देखो बहुत सा जब हम बहुत लगातार कंटिन्यूसली कुछ काम करते हैं, कुछ मेहनत करते हैं या कुछ, कुछ किसी चीज़ के लिए एफर्ट डालते हैं लेकिन हम सक्सेस नहीं हो पाते बहुत ज़्यादा टोटली मेहनत के बाद, तो धीरे धीरे जो हमारी हिम्मत है ना वो टूटने लगती है, है ना। तो इस तरह से जो विलियम डगलस था उनका हिम्मत एक तरह से टूटने लगा था, ठीक है। उनको ये लगने लगा था कि अब मैं इतना मेहनत के बाद भी नहीं निकल पा रहा हूँ तो शायद अब मेरी एंड हो जाएगी यहाँ पर, मैं किसी भी तरह से इस वाटर बॉडी से बाहर नहीं निकल सकता। अब याद रखना, कॉन्फिडेंस जब हमारी लूज़ हो जाती है तो वो हमारे लिए सबसे बुरा टाइम होता है। जब तक हम कॉन्फिडेंट होते हैं किसी चीज़ को ओवरकम करने के लिए तब तक तो ठीक है, जब हमारी कॉन्फिडेंस लूज हुई तो हम किसी भी चीज़ को जीत पाने में, आगे बढ़ पाने में एबल नहीं हो पाते, ठीक है। तो यही हालत लगभग हो चुका था विलियम डगलस का। फाइनली उसने सरेंडर कर दिया, ठीक है, फाइनली वो सरेंडर कर दिया और वो स्टील हो गए, शांत हो गए। अब उसने किसी भी तरह का, अ, किसी भी तरह का एफर्ट लगाना लगभग बंद कर दिया, ठीक है। अब उनको लग रहा था कि मैं चुपचाप रहूँगा, मैं, अ, मेरा एंड आ चुका है, ठीक है। वो चुपचाप रहने लगे, वो शांत रहने के लिए स्टील हो गए, ठीक है। अब वो चाहता था कि अब मैं हमेशा के लिए सोने वाला हूँ या मैं मरने वाला हूँ, ठीक है। फिर वो आगे बोलते हैं कि जब मेरी कुछ टाइम बाद जब मेरी नींद खुली, ठीक है, विलियम डगलस बताते हैं कि जब मेरी नींद खुली तो मैं कहाँ पर था, मैं था, अ, बीच में, ठीक है, सॉरी, अ, उसके वाई एम सी ए पूल के किनारे में, बाहर में, ठीक है। बहुत सारे लोग मेरे चारों ओर थे, मुझे घेरे हुए थे, ठीक है, और लोग बात कर रहे थे कि ऐसा कैसा हो गया, बहुत हो सकता था इनकी जान चले जाती, ठीक है। लेकिन जो लड़का जिसने मुझे थ्रो किया था, जिसने मुझे फेंका था, वो ये बोल रहा था कि I was तो ओनली जोकिंग, ठीक है, मैं तो एक प्रैंक कर रहा था सिर्फ, ठीक है।
बार बार उस चीज़ मैं जब मैं, मैं होश में आ जाने के बाद भी मैं बहुत ज़्यादा वीक और ट्रेम्बलिंग ट्रेम्बलिंग फील कर रहा था, बहुत ज़्यादा कमज़ोर फील कर रहा था। अभी तक मैं काँप रहा था। उस दिन मैं रात भर सो नहीं पाया, ठीक है, मैं रात भर उस दिन सो नहीं पाया, न तो कुछ खा पाया उस पूरी रात। वो जो हॉन्टिंग फियर था, हॉन्टिंग फियर मतलब बार बार याद दिला, याद आने वाली डर, ठीक है, वो मेरे बॉडी को और मेरे मन को वॉबली मतलब होता है जर्जर, है ना, वो कमज़ोर करते जा रहा था बार बार। इसके बाद मैं फिर से कभी भी इस तरह उस पूल में वापस लौट के नहीं गया, ठीक है, और हमेशा मैं पानी से डरने लगा और जितना ज़्यादा हो सके मैं हमेशा पानी को अवॉइड करने लगा, ठीक है। कुछ सालों बाद, अब वो तो इंसिडेंट हो गई, अब कुछ सालों बाद क्या हुआ, मुझे ये पता चला कि एक वाटर बॉडी है, ठीक है, कैस्केडेस, वहाँ पर मैं जाना चाहता था, जाने का मन किया मेरा, ठीक है। इस जगह में एक वाटर बॉडी था, ठीक है, वहाँ पर मुझे जाने का मन किया। I wanted to go them, go into them and whenever I did, जब मैं वहाँ जाना चाह रहा था लेकिन जो मेरा डर था मुझे वहाँ जाने के लिए रोक रहा था, ठीक है, जो एक तरह का टेरर मेरे मन में आ गया था, जो आतंक था वो मुझे जकड़ के रखा था और किसी भी तरह के वाटर बॉडी में, चाहे रिवर हो या कोई भी जगह, वहाँ जाने के लिए मुझे रोकता था वो चीज़, ठीक है। मैं हैंडीकेप्ड फील करता था, पैरालाइज्ड फील करता था। जो आईसी वाटर होते थे वो मेरे मन में एक हॉरर की तरह बैठ गया था, ठीक है। मैं कभी भी किसी भी तरह के फिशिंग्स में भी नहीं जा पाता था, ठीक है। मीन्स टोटली मैं जितना हो सका हो सकता था अपने आप को वाटर से दूर ही रखता था, ठीक है। चलो आगे वो बताते हैं कि इन सब के बाद, इन सारी चीज़ों के बाद एक दिन मैंने डिसाइड, फाइनली डिसाइड किया कि अब जो भी हो जैसे भी हो मुझे तो स्विमिंग सीखनी ही है, ठीक है, या मैं स्विमिंग सीख के ही रहूँगा। तो अब मैंने क्या किया, अब मैंने एक डिसीज़न लिया, डिसाइड किया एक इंस्ट्रक्टर रखने का। इंस्ट्रक्टर मतलब होता है सिखाने वाला, ठीक है, स्विमिंग सिखाने वाला, स्विमिंग सिखाने वाले इंस्ट्रक्टर। तो इंस्ट्रक्टर रखने का डिसीजन लिया मैंने, मैंने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया और उनसे मैं स्विमिंग सीखना स्टार्ट किया, ठीक है। इंस्ट्रक्टर मुझे स्विमिंग पूल पर ले गए, we went to swimming pool, ठीक है। We practice for five days a week, पूरे वीक में हम चार पाँच दिन पाँच दिन प्रैक्टिस करते थे। वो इंस्ट्रक्टर क्या करता था, वो मेरे कमर में एक बेल्ट बांध देता था और एक रस्सी से मुझे दूसरे एंड से पकड़ के रखता था, ठीक है, जिस जिससे मैं आ, मेरे मन में वो डर है वो न रहे और मैं डूबूँ ना, ठीक है। तो बहुत दिनों तक हम लगातार प्रैक्टिस करते रहे, लगातार प्रैक्टिस करते रहे। वो मेरे जो इंस्ट्रक्टर थे इंस्ट्रक्टर थे वो मुझे अलग अलग तरीक़ों से तैरना सिखाया, सब धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप, है ना। सबसे पहले तो मेरे डर डर दूर किए, जो मेरे मन में एक तरह का डर बैठ गया था वो दूर किए, ठीक है। फिर मुझे हाथ पैर चलाना सिखाया।
ठीक है, धीरे धीरे इनहेलिंग एक्सहेलिंग सिखाई, ठीक सिखाया उसने कि किस तरह से मुझे पानी के अंदर साँसें लेनी है, ठीक है, या सर्वाइव करना है। फिर अलग अलग तरह से मुझे स्विमिंग स्टाइल सिखाया, ठीक है, किस तरह से मैं अपने हैंड्स और लेग्स का यूज़ करके स्विमिंग कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से धीरे धीरे फाइनली वो मुझे सिखाते गए piece by piece, step by step, ठीक है। ये सब चीज़ें लगभग अप्रैल तक चला, ठीक है, अप्रैल के मंथ तक वो मुझे उसने सिखाया। फिर फाइनली उसने बताया कि मेरा काम अब ख़त्म हो गया है, अब आप स्विमिंग सीख चुके हो, ठीक है। लेकिन मेरे इंस्ट्रक्टर के बता लेने के बाद भी मैं श्योर नहीं था, ठीक है, मैं श्योर नहीं था कि क्या मैं सही में तैर पाऊँगा या स्विमिंग कर पाऊँगा। और अपने इस डाउट को दूर करने के लिए मैंने क्या किया, मैं बहुत सारे अलग अलग जगहों में अकेले गया स्विमिंग को, अपने स्विमिंग को ट्राई करने के लिए, क्या एक्चुअल में मैं सीख पाया हूँ कि नहीं, ठीक है। आई वेंट टू लेक्स, बहुत सारे झील में गया गया मैं, ठीक है, सी बीचेस में गया, रिवर में गए, ठीक है। यहाँ पर कुछ नेम दिया है, आप देख सकते हैं, वेंटवर्थ इन न्यू हैम्पायर, ठीक है, ट्रिक्स आइलैंड, बहुत सारे आइलैंड में भी गया मैं स्विमिंग, अपने स्विमिंग को ट्राई करने के लिए, अपने आप को चेक करने के लिए, ठीक है। सभी जगहों में जाकर मैं बहुत ही सफलतापूर्वक तैर पाया, ठीक है, बहुत ही अच्छे से तैर पाया मैं। और इस तरह से धीरे धीरे मुझे मैं श्योर होने लगा कि हाँ मैंने अब स्विमिंग सीख लिया है। बीच बीच में मुझे <clears throat> सॉरी बीच बीच में मुझे डर तो लगता था पानी को देखकर, या मैं जब नीचे जाता था तो वाटर बॉडी को देखकर, लेकिन मैं आ, उस पानी को ये बोल देता था खुशी खुशी में कि अब आप मुझे नहीं डरा सकते, है ना। और इस तरह से फाइनली मैंने इस चीज़ को कंफर्म किया कि अब मैं पानी का जो अपना डर था उसको कॉन्कर कर चुका हूँ, या अपने फियर को मैं जीत चुका हूँ, या अपने डर को मैं जीत चुका हूँ, ठीक है। ये कुछ प्लेसेस है, ठीक है, Titan, Mead Glacier, Connell Creek Trail, इन ये इन जगहों में वो स्विमिंग के लिए गए, अकेले गए, ताकि वो अपने डर को दूर कर सके, ठीक है। तो इस तरह से ये जो एक्सपीरियंस था उनके लाइफ का, उनके लाइफ में कभी ना भूलने वाला एक एक्सपीरियंस था, ठीक है। और इस तरह से उसने एक अपने लाइफ में एक सीख ली थी कि किसी भी तरह के डर को हम अब कॉन्फिडेंस के साथ या एक सेल्फ मोटिवेशन के साथ दूर कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम चाहें तो हमारे लिए कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती। बड़े से बड़े डर या बड़े से बड़े लाइफ के ऑब्स्टिकल को, बाधाएँ को हम अपने आत्मविश्वास के साथ और डेडिकेशन के साथ, हार्ड वर्क के साथ दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से विलियम डगलस ने अपना वो स्टोरी, अपना लाइफ स्टोरी बताया इस चैप्टर में, ठीक है। चलिए इस चैप्टर में इतना ही है। Thank you so much.